अब दोस्तों जब भी आप इक्विटीज में इन्वेस्टमेंट करते हो तो ये रिकमेंडेड ऑप्शन रहता है कि आप डाइवर्सिफिकेशन को जरूर ध्यान में रखें। अब मेरा जो ये प्रयास चालू है जहां पर मैं अलग-अलग स्मॉल कैप कंपनीज के स्टॉक्स को इंट्रोड्यूस करता हूं जिन्होंने अनयूजुअल रिटर्न्स बनाकर दिए हैं, तो उसी प्रयास में मेरी एक छोटी सी कोशिश ये भी होती है कि मैं उन्हीं स्टॉक्स का चुनाव करूं जो अलग-अलग सेक्टर से बिलोंग करते हैं, ताकि अगर आप उन्हें वॉच लिस्ट पर लगा रहे हो तो आपके पास एक डाइवर्सिफाइड वॉच लिस्ट रेडी हो पाए। और ऐसे में आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा शिपिंग और लॉजिस्टिक्स से बिलोंग करने वाली एक स्मॉल कैप कंपनी के बारे में, जिसका नाम है lancer containers लिमिटेड, जिसका बीएसई स्क्रिप कोड है 539841 और एनएसई सिंबल है लेंसर। 2011 में बनी थी दोस्तों ये कंपनी, ओशन ट्रांसपोर्ट सर्विसेज के अंदर कामकाज करती है। इंडिया में जो भी कंपनी सर्विसेज प्रोवाइड कराती है वो अपने हेड ऑफिस और ब्रांच नेटवर्क के माध्यम से कराती है, जबकि ओवरसीज के लिए कंपनी ने ओवरसीज एजेंट्स के साथ टाई अप करके रखा है। Company asset light business model को फॉलो करती है। यहाँ पर 10,000 से अधिक ओन्ड और लीस्ड कंटेनर्स है कंपनी के पास, जिसके माध्यम से कंपनी 74 पोर्ट और इनलैंड डेस्टिनेशन को कवर करती है अपने 14 ऑफिसेस जो इंडिया में ही शामिल है, और इनकी जो सब्सिडरी है वो दुबई में है, जिसके माध्यम से ये 30 से भी अधिक कंट्रीज को कवर कर लेते हैं। अब क्विकली इस कंपनी के स्टेटिस्टिक्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है 1355 करोड़ का। जिस समय मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ 220 रुपए पर कंपनी के स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। हाई लो की बात करें दोस्तों 259 का हाई और 118 का लो है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा हाई की तरफ ही है कंपनी का स्टॉक। कंपनी के स्टॉक के पीई की बात करें तो 24.8 का है, तो मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि ये महंगा है वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से। इसकी जो प्लेसमेंट है वो कहीं ना कहीं एक रीजनेबल पोजीशन पे आपको दिख रही है। बुक वैल्यू कंपनी का जो है 29.8 का है, डिविडेंड यील्ड 0% है, तो किसी भी प्रकार का डिविडेंड आपको इस कंपनी से आज तक प्राप्त नहीं हुआ है। आरओसीई की बात करें तो 28.1% का है, आरओई की बात करें तो 41.9% का है। आरओई पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगा। ये जो नंबर्स हैं दोस्तों, हायर द बेटर, अगर ये नंबर ज़्यादा है तो वो एक अच्छी बात होती है शेयर होल्डर के लिए। फेस वैल्यू 5 रुपए की और यहाँ पर ऑल टाइम हाई की प्राइस की बात करें तो 259 का रहा है, ऑल टाइम लो की प्राइस की बात करें तो मात्र एक रुपये इकतीस पैसे का रहा है। इस समय कंपनी का स्टॉक आपको 15% के डिस्काउंट पे मिल रहा है अगर हम इसे 52 वीक हाई के हिसाब से गेज कर रहे हैं तो। एक वर्ष में दोस्तों कंपनी के स्टॉक ने 76.6% के रिटर्न्स अपने निवेशकों को बना कर दिए हैं। 3 वर्ष के रिटर्न्स की बात करें सीएजीआर की तो 210% के रहे हैं। यहाँ पर कंपनी पर थोड़ा कर्जा जरूर है, तकरीबन 280 करोड़ का। इस चीज का आप ध्यान जरूर रखिएगा। अब तुरंत हम चलते हैं और देखते हैं टेक्निकल्स के बारे में कंपनी के स्टॉक की प्लेसमेंट किस तरीके से है। तो यहाँ पर मैंने एक साल का चार्ट लगा दिया है, सितंबर 2022 से लेकर यहाँ पर तकरीबन अगस्त एंड वाले वीक में हम बैठे हैं तो तब का आपको ये चार्ट दिख रहा है। सडनली कंपनी के स्टॉक में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आ चुका है और यहाँ पर इस वॉल्यूम के वजह से कंपनी के स्टॉक ने एक बहुत ही अच्छी रैली भी दिखाई हुई है। अब यहाँ पर जब मैं देख रहा था तो कंपनी का जो स्टॉक है दोस्तों, ये अपने 52 वीक हाई की तरफ चल रहा था तकरीबन नवंबर 2022 में। उसके बाद बहुत अच्छी करेक्शन आई, यहाँ पर तो एक डीप करेक्शन आई, लेकिन ये वी शेप रिकवरी के साथ ही दर्शाता है कि कंपनी के स्टॉक में डिमांड बनी हुई थी, जिस वजह से कंपनी का स्टॉक दोबारा रीबाउंड हुआ। लेकिन कहीं ना कहीं उसके बाद ये जो बेस था वी शेप वाला, उसको भी तोड़ के अपने 200 दिन के मूविंग एवरेज लाइन के नीचे ही कंपनी का स्टॉक चला गया। और अब धीरे धीरे करके कंपनी ने काफ़ी कोशिश की है कंपनी के स्टॉक में, यानी कि अपने 200 दिन मूविंग एवरेज के ऊपर आने की, लेकिन ये जो इतना बड़ा वॉल्यूम है दोस्तों, वो कहीं ना कहीं कंपनी के स्टॉक को इतना ऊपर लेकर आया है। तो नो डाउट मोमेंटम बना हुआ है और इस मोमेंटम के चलते अगर ये अपना नया 52 वीक हाई क्रिएट कर देता है तो उससे भी मुझे कोई ताजुब नहीं होता है, क्योंकि कंटिन्यूसली कंपनी के स्टॉक में यहाँ पर आपको मूवमेंट देखने के लिए मिलेगी। तो टेक्निकली कंपनी का स्टॉक जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है जिस समय मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। लेकिन अगर क्वार्टरली नंबर्स की बात करें दोस्तों, तो जून 23 के क्वार्टर के नंबर्स मुझे पर्सनली इतने ज़्यादा अच्छे नहीं लगे हैं अगर मैं रेवेन्यू को देखता हूँ तो, क्योंकि यहाँ पर कंपनी ने 164 करोड़ की रेवेन्यू को रिपोर्ट किया था, पिछले क्वार्टर में ये 201 करोड़ की थी, और अगर मैं इसे ईयर ऑन ईयर कंपेयर करूँ तो भी 232 करोड़ के नंबर कंपनी ने जून 2022 के क्वार्टर में रिपोर्ट किए थे। तो डेफिनेटली सेल्स के अंदर एक डिप यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके बावजूद अच्छी बात यह कि कंपनी ने अपने नेट प्रॉफिट को इंटैक्ट रखा है, अपनी ओपीएम परसेंटेज को ज़्यादा करके, यानी कि operating profit margin percentage company कहीं ना कहीं ज़्यादा एंजॉय कर रही है, जिस वजह से नेट प्रॉफिट पे इंपैक्ट नहीं आया हुआ है। आप यहाँ पर देख पा रहे हो 14 करोड़ का कंपनी ने नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है, पिछले क्वार्टर में केवल 11 करोड़ का था। और अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के हिसाब से भी देखें तो जून 2022 में ये मात्र 13 करोड़ रुपए का था। आप यहाँ पर देख पा रहे हो जो ओपीएम परसेंटेज है वो जून 2022 में 9% की थी, पिछले क्वार्टर में 10% की थी, और इस क्वार्टर में कंपनी ने 17% की ओपीएम मार्जिन जो है उसे रिपोर्ट की है, जो अपने आप में बहुत ही अच्छा परसेंटेज है। उसी के साथ कंपनी जो है इंटरेस्ट भी पे करती है 4 करोड़ का, जैसे मैंने आपको बताया कंपनी पे कर्जा है तो यहाँ पर कंपनी इंटरेस्ट भी पे करती है। अब अगर फ्यूचर में कंपनी डेट कम कर देती है या इंटरेस्ट रेट्स कम हो जाते हैं तो ये फिगर नीचे हो सकती है, जिस वजह से कंपनी के नेट प्रॉफिट में और ज़्यादा सुधार आने का भी एक्सपेक्टेशंस हम कर सकते हैं, लेकिन ये सब्जेक्टिव पॉइंट है दोस्तों। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर प्रमोटर्स के पास 50% से ज्यादा की होल्डिंग है, एफआईआईएस के पास तकरीबन 20% की है और पब्लिक के पास तकरीबन 28% की है। तो अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर 50% से ज़्यादा है तो ये दर्शाता है कि कंपनी के जो मालिक है उनका अपना इंटरेस्ट है कंपनी के अंदर, वो डिसीजन मेकिंग एबिलिटी रखते हैं, क्योंकि यहाँ पर परसेंटेज वाइज ज़्यादा होल्डिंग उनकी है, तो उस केस में उनके पास एक अपर हैंड हो जाता है किसी भी बोर्ड में अपने डिसीजंस को इन्फ्यूज करने के लिए। तो मुझे ये बहुत ही अच्छी बात लगी कि प्रमोटर की होल्डिंग 50% से ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं कंपनी आगे आने वाले समय में अच्छे डिसीजंस लेने में बिल्कुल भी कतरा नहीं सकती और वहाँ पर रोड ब्लॉक्स कंपनी को बहुत ही कम देख सकते हैं। यहाँ पर और भी बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है कंपनी की तरफ से, जो 11 अगस्त का है दोस्तों। यहाँ पर आप देख पा रहे हो, इसे हम लोग एक बार ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर कंपनी के लेटर हेड पर ये इन्फॉर्मेशन है।
और ये इन्फॉर्मेशन कंपनी ने बीएसई और एनएसई दोनों ही एक्सचेंजेस को शेयर की हुई है, जहां पर कंपनी ने बताया कि कंपनी बोनस शेयर्स इशू करेगी। और ये किस रेशो में होने वाले हैं दोस्तों, तो यहाँ पर कंपनी ने बताया टू एस टू वन के रेशो में कंपनी जो है वो BONUS ISSUE करने जा रही है। तो यहाँ पर जो अगर आपके पास एक शेयर है तो आपको कंपनी दो और शेयर दे देगी जिसकी फेस वैल्यू पाँच रुपए की है। अब अगर इसकी रिकॉर्ड डेट बहुत जल्द आती है तो उसमें डेफिनेटली बहुत बड़ा फायदा हो जाएगा, क्योंकि रिकॉर्ड डेट की इन्फॉर्मेशन फिलहाल मेरे पास अवेलेबल नहीं है। लेकिन जैसे ही आती है मैं आपके साथ वीडियो के माध्यम से या तो Telegram Group के माध्यम से उस इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज कर दूंगा। तो ये एक इशारा है कि अगर आप Telegram ऐप यूज़ करते हो तो हमारा जो ग्रुप है Sunday Nivesh, उसे जरूर ज्वाइन करें। उसे ज्वाइन करना बिल्कुल भी फ्री है। आप Telegram ऐप ओपन करोगे, Sunday Nivesh सर्च करोगे और आप हमारे ग्रुप तक पहुंच सकते हो। आपको सिंपली उसे ज्वाइन कर देना। आपकी सहायता के लिए मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। तो lancer container lines limited की ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी आप जरूर नीचे कमेंट्स में लिखिएगा। अगर आपने भी कुछ अपनी स्टडी कर रखी है, कुछ आपकी भी फाइंडिंग्स है, तो उससे भी आप जरूर नीचे कमेंट्स में लिखें ताकि हमारी इस पूरी यूट्यूब कम्युनिटी को आपके ओपिनियन की भी जानकारी प्राप्त हो पाए। और इसी तरीके के कंटेंट आपको देखना पसंद है पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड, स्टॉक्स के रिलेटेड, तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को तुरंत से सब्सक्राइब करें। यहाँ मैंने प्रयास लिया हुआ है कि आपके साथ हर उस इन्फॉर्मेशन को मैं एक्सचेंज करूँ जिससे आपको कहीं ना कहीं वैल्यू मिल सके, आपको एक नया यहाँ पर स्टॉक मिल सके, आप कहीं ना कहीं एक्सप्लोर कर सके कि स्टॉक मार्केट पे और भी क्या अपॉर्चुनिटीज है, कौन से ऐसे स्टॉक्स है जहां अनयूजुअल रिटर्न्स बन रहे हैं और उनमें आने वाले समय में किस तरीके का यहाँ पर रुझान रह सकता है। और ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ एक्सचेंज करता हूँ वो पब्लिक डोमेन में हर जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है उसे कोलेट करता हूँ ताकि आपको इधर उधर जाने की जरूरत नहीं पड़े। इस इन्फॉर्मेशन को प्रेजेंट करने का मेरा कभी भी ऑब्जेक्टिव ये नहीं होता है कि मैं किसी भी बाय या सेल का रिकमेंडेशन आपके साथ एक्सचेंज कर रहा हूँ। किसी भी निवेश का फैसला आपको अपने रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के सलाह से ही लेना है। इस वीडियो को केवल आप इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए ही कंसीडर कीजिएगा। तो मैं आशा करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर आप सहमति रखते हो तो वीडियो को लाइक करके मुझे सिग्नल जरूर दीजिएगा। जल्द से जल्द मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट आप तक पहुंच सके। तो इसी के साथ करते हैं कंक्लूड आज के इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को यहीं पर। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में, लेकिन तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।